नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं मनीष सिसोदिया के बेल ऑर्डर की। हालांकि ये हम सबको मालूम है कि मनीष सिसोदिया के बेल एक हफ्ता पहले ही डिसमिस हो चुकी है, लेकिन वो जो ओरल ऑर्डर दिया गया था उसका डिटेल्ड ऑर्डर आ गया है। 106 पेज का ऑर्डर लिखा है। आप सोचिए कि कितना असामान्य ऑर्डर लिखा गया होगा, कितना डिटेल में ऑर्डर लिखा गया होगा। इतना बड़ा घोटाला है, देश भर उनको देख रहा है और पूरी आम आदमी पार्टी इसमें दांव पर है। पूरी आम आदमी पार्टी पर प्रश्न लगा हुआ है। केवल ये शराब घोटाले की बात नहीं है, ऐसे बहुत सारे और भी घोटाले हैं, जैसे जल बोर्ड का घोटाला सामने निकल कर आया, सामने निकल कर आया पैथोलॉजी का घोटाला, सामने निकल कर आया ये सीवर सफाई का घोटाला, सामने निकल कर आया स्कूल के कमरे बनाने का घोटाला। ऐसे बहुत सारे जिन जिन विषयों पर अरविंद केजरीवाल ने कहा कि हमने ये फ्री कर दिया, वो कर दिया, ये फ्री के चक्कर में खूब सारा करप्शन भी किया गया और जनता को ये समझाने की कोशिश की कि तुमको फ्री मिल रहा है, हम चाहे कितना भी करप्शन करें, चाहे जितना करप्शन किया जाए, एक रुपए की चीज पांच रुपए में खरीद के आपको तो फ्री दी है। हालांकि ये बात तो तय है कि भाई एक रुपए की चीज पांच रुपए में खरीद कर आपने फ्री में दिया है, लेकिन वो जो चार रुपया एक्स्ट्रा आपने खा लिया है वो तो जनता का ही था, उससे जनता को ही कहीं ना कहीं लाभान्वित होना था। हाँ, ये बात अलग है कि डायरेक्ट जनता को आपने दे दिया, तो वो डायरेक्ट जनता को देने का मतलब अगर सोचा जाए तो ये बात आती है कि भाई एक रुपया हमारी जेब में आ रहा, चार रुपये करप्शन कर रहे हैं केजरीवाल जी, तो क्या है। खैर, ये जो घोटाला था इसमें मनीष सिसोदिया ने पहले बेल लोअर कोर्ट में लगाई थी, यानी कि ट्रायल कोर्ट में लगाई थी। ट्रायल कोर्ट ने उसको डिसमिस कर दिया। फिर उन्होंने बेल हाई कोर्ट में लगाई थी। हाई कोर्ट ने उनकी बेल सुनी और सुनने के बाद रिजेक्ट किया था। रिजेक्ट करते समय उन्होंने जो ऑर्डर लिखा, हाई कोर्ट ने ऑर्डर लिखा, वो लिखा क्योंकि इनका पूरा का पूरा केस, यानी कि शराब घोटाले का पूरा केस जो अरविंद केजरीवाल को समझ में आता है, हालांकि अरविंद केजरीवाल एग्जीक्यूटिव बॉडी हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी को एक बात तो समझ में आती है कि ट्रायल कोर्ट कहाँ तक सोच सकता है। उनको एक बात ये तो समझ में आती है कि अगर एविडेंस नहीं मिलेगा, अगर पैसा रिकवर नहीं होगा, अगर डॉक्यूमेंट रिकवर नहीं होगा, तो घोटाला चाहे जैसा भी हो, घोटाला चाहे कितना बड़ा भी हो, छूटने की संभावना है। क्योंकि कानून के जो सामान्य जानकार है, मैं स्पेशलिस्टों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कानून के जो सामान्य जानकार हैं उनका मानना बिल्कुल साफ है कि जब बॉडी ही नहीं मिली तो मर्डर कैसा, यानी कि बॉडी को नष्ट कर दो और कोई एविडेंस बॉडी का ना मिले तो मर्डर प्रूफ नहीं हो सकता, और अगर सरकमस्टांशियल एविडेंसेस हैं भी तो बेनिफिट ऑफ डाउट मिल सकता है, फाइनली छूट जाएगा, ऐसा लोगों का मानना था और ऐसा कभी था भी।
दो तीन कानून के प्रिंसिपल हुआ करते थे। एक प्रिंसिपल हुआ करता, अभी भी है, हाँ, मैं असामान्य की, सामान्य की बात कर रहा हूँ, असामान्य स्थिति में नहीं कर रहा हूँ। एक सामान्य प्रिंसिपल ये है कि भाई केस चल रहा है, एक्यूज्ड जब तक गिरफ्तार नहीं होगा, अभियुक्त जब तक गिरफ्तार नहीं होगा, तब तक उसके खिलाफ ट्रायल कैसे चलेगा। ये एक सामान्य प्रक्रिया है। आज भी बहुत लंबे समय तक वेट किया जाता है कि भाई पहले एक्यूज्ड को पकड़ कर लाओ। उसके लिए हम सब जानते हैं कुर्की निकाली जाती है, वारंट निकाले जाते हैं और बहुत सारी प्रक्रियाएं अपनाई जाती हैं। टीवी पर दिखाया जाता है, पोस्टर छपवाए जाते हैं, डुगडुगी बजाई जाती है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिन जो ये तय करना, मतलब कोर्ट ये तय करता है कि ट्रायल प्रेजेंस में होगा। लेकिन प्रभाकरण का मामला, यानी कि राजीव गांधी हत्याकांड का मामला, उसमें प्रभाकरण तो पकड़ में कभी आया नहीं। हाई उस समय भी कोर्ट ने यह ऑर्डर किया था, ऊपर अपेक्स कोर्ट ने या हाई कोर्ट ने, कि भाई अगर कोई व्यक्ति आने की संभावना ही ना हो तो फिर उसकी एब्सेंस एब्सेंट में भी ट्रायल चला चलाया जा सकता है। दूसरी बात यह भी है कि अगर बॉडी ना मिले लेकिन सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस कह रहे हैं कि भाई ये इन्होंने हत्या की और इस ये हत्या की, तो ऐसी परिस्थिति में भी अब सजा होने लगी है। सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस के मामले में कोई एविडेंस नहीं है लेकिन एक स्टोरी बनी है और वो ब्रेक नहीं हो रही है कहीं से, तो स्टोरी ब्रेक ना होना भी सजा के लिए ले जाता है, यानी कि एविडेंसेस प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं है। मैं भारत के कानून की बात करूं, हमारे पास न्याय संहिता है। न्याय संहिता तो अभी वाली मैं बात नहीं करता हूं, जो न्याय दर्शन की बात करता हूं। हमारे यहाँ न्याय दर्शन में ये कहा गया है कि प्रत्यक्ष के आधार पर निर्णय नहीं होना चाहिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता होती, जबकि आजकल का फॉर्मूला ये हो गया प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं। तो उस समय ये कहा जाता था, उसमें ये कहा गया कि प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण भी होना चाहिए, अनुमान होना चाहिए, उस पर अनुमान लगाया जा सकता है, प्रमाण हो सकता है और वो शब्द प्रमाण भी होना चाहिए। यानी कि वो कहता है कि केवल देखने से जो हुआ, जो सामने दिख रहा है, केवल उतना सफिशिएंट नहीं है, उसके पीछे की जो बैकग्राउंड स्टोरी है वो भी आवश्यक है और उसके आधार पर ही निर्णय लिया जा सकता है। तो प्रत्यक्ष भले ही पैसा ना मिला हो ये शराब घोटाले में, लेकिन अप्रत्यक्ष अनुमान और प्रमाण ये सब अरविंद केजरीवाल के खिलाफ जा रहे हैं। अब इन्होंने पूरी स्टोरी अपनी बनाई और वो स्टोरी ये बनाई कि भाई जब पैसा आपने पकड़ा ही नहीं गया, मनीष सिसोदिया का जब लॉकर देखा गया तो उसमें झुंझुना निकला। आप सोचो कि लॉकर में झुंझुना रखना, बच्चे का झुंझुना लॉकर में रखना, मतलब बिल्कुल साफ है कि पहले से प्लान्ड वे में ईडी या सीबीआई जहां तक इन्वेस्टिगेशन करेगी, इन्होंने पहले प्लान किया होगा कि भाई यहां यहां आएगी, अगर वो अकाउंट देखेगी तो उसको ये मिलेगा, अगर वो लॉकर देखेगी तो उसको झुंझुना मिलना चाहिए, कुछ नहीं मिलना चाहिए। यानी कि झुंझुना मिलना ये अपने आप में बता रहा है कि बड़ी शातिरता के साथ इसको प्लान किया गया और प्लान करके अंतिम छोर तक की एविडेंस कौन से नहीं मिलने चाहिए, तो पैसे की रिकवरी नहीं हुई। ये उनका आर्गुमेंट आज भी है कि एक रुपया आपने नहीं पकड़ा, आपने झुंझुना पकड़ा, जो उन्होंने जानबूझकर पैसा हटाकर झुंझुना रखा हुआ था। अब यहाँ पर जब कोर्ट के सामने उन्होंने आर्गुमेंट किया, हाई कोर्ट के सामने और और जैसे शर्मा के सामने उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास कोई रिकवरी तो हुई नहीं, तो कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने कहा आजकल इलेक्ट्रॉनिक जमाना है, आजकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट का जमाना है, आजकल आधुनिक तरह से चोरी करने का जमाना है, तो अब ये कहना कि ये नहीं मिला, जब ई फॉर्म में या वायर फॉर्म में, वायर फॉर्म मतलब आ, पैसा जो ऑनलाइन ट्रांसफर होता है, वायर ट्रांसफर जहां पर होता हो, जहां पर विदेशों में भी पैसा चला जाता हो, जहां बिटकॉइन जैसे चीजें खरीद ली जाती हों, जहां पैसा सेफली इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रखा जा सकता हो और तमाम तरह की जुगत टेक्नोलॉजी लगाते हुए की जाती हो, तो ऑनरेबल कोर्ट ने कहा, अपने 106 पेज के ऑर्डर में लिखा कि अब समय दूसरा है और आज की तारीख में डिजिटल फॉर्म में या आधुनिक टेक्नोलॉजी लगाते हुए बड़े सारे क्राइम होते हैं, इसलिए ये कहना कि सब ट्रेडिशनल वे में आपने ढूंढा मिला नहीं। दूसरी बात उन्होंने कहा कि पैसा नहीं मिला, मैं ये जो अभी डिटेल्ड ऑर्डर आया मैं उसकी बात कर रहा हूं, पैसा नहीं मिला ये कोई क्राइटेरिया तो नहीं है किसी को छोड़ने का। अगर बाकी एविडेंसेस मिल रहे हैं, जिनसे हवाला हुआ वो मिल रहे हैं, जिन्होंने खर्चा किया वो मिल रहे हैं, जिनने पैसा दिया वो स्टेटमेंट आ रहे हैं, जिनका पैसा गया वो स्टेटमेंट आ रहा है, कैसे आया वो स्टेटमेंट आ रहा है, बिचौलिया कौन था वो स्टेटमेंट आ रहा है, सब कुछ मिल रहा है। केवल एक आधार कि आपने पैसा रिकवर नहीं किया, ये आधार आपको छोड़ने का आधार नहीं है। मतलब कोर्ट साफ कह रहा है कि अगर आप इस आधार पर हमसे बेल मांग रहे हो कि पैसा रिकवर नहीं हुआ, तो पैसा रिकवर होना ये कोई क्राइटेरिया नहीं है। जब आज टेक्नोलॉजी का जमाना है, आज आधुनिक तरीके से बहुत सारे तरीके अपनाए जाते हैं, बहुत सारे खेल होते हैं। आप सोचिए कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने 106 पेज का ऑर्डर लिखा है, मतलब क्या है? मतलब यह है कि अब ट्रायल कोर्ट अगर इसमें बहुत कुछ भी ऑर्डर लिखता तो भी 150 पेज, मतलब 10-20 पेज का लिखता। मतलब इस केवल जमानत की बात नहीं कर रहा, केवल जमानत की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि जब जजमेंट होगा, जब ट्रायल चलेगा, तो ट्रायल कोर्ट भी, चूंकि लोअर कोर्ट होता है, इतना ज़्यादा उनके पास विस्तार नहीं होता, तो वो भी बहुत बड़ा ऑर्डर लिखेंगे तो 30-40 पेज का लिखेंगे। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने 108 पेज का ऑर्डर लिखने का मतलब बिल्कुल साफ है कि ट्रायल में जो कुछ भी, जो एविडेंसेस कोर्ट के सामने रखे गए, अभी तक जो स्टेटमेंट कोर्ट के सामने आए हैं, अभी तक की जो फाइलिंग बता रही है, उसके आधार पर हाई कोर्ट ने एनालिसिस करके पूरे केस के ट्रायल को एक दिशा दे दी, पूरे केस के ट्रायल को बता दिया कि भाई ये केस छोड़ने वाला नहीं है।
इस केस में बहुत कुछ सब्सटेंस है। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने यह कहा कि ये तो पाया गया है ना कि मनी ट्रेल हुई है, ये तो पाया गया है ना कि करप्शन हुआ है, ये तो पाया गया है कि नहीं घोटाला किया गया है, ये तो पाया गया है कि इसमें पैसा चला है। केवल इतनी सी बात कि कि रिकवर नहीं हुआ, आपने छुपा लिया है या आपने खर्च कर लिया है, ये बेस नहीं है। मुझे लगता है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने डिटेल्ड ऑर्डर लेकर नीचे वाली कोर्ट का जो काम है वो बहुत सरल कर दिया है। जिस कोर्ट में ट्रायल चलना है उसका काम अभी से बहुत सरल कर दिया है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी इस पर ऑर्डर कर चुका है और आम आदमी पार्टी भी इसमें पार्टी बन ही चुकी है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के माध्यम से पैसा खर्च किया गया है, इसलिए अरविंद केजरीवाल भी इसमें बचने वाले नहीं है। ये बेल केवल मनीष सिसोदिया की सीबीआई ईडी के खिलाफ रिजेक्ट नहीं हुई और ऑर्डर नहीं लिखा, ये मनीष सिसोदिया के जितने ऑर्डर हो रहे हैं वो सीधा के सीधा अरविंद केजरीवाल को प्रभाव डालते हैं। ऑनरेबल हाई कोर्ट का कहना था कि आप बहुत प्रभावशाली आदमी, आपके पास अठारह अठारह डिपार्टमेंट थे, आप अरविंद केजरीवाल के कैबिनेट के सबसे सशक्त आदमी हैं, उप सीएम भी थे और आप पार्टी के भी बहुत बड़े कर्ता धर्ता थे, इसलिए आपको बेल पर छोड़ने का मतलब है कि पूरे केस में गलत हो जाना, हम आपको बेल पर नहीं छोड़ सकते, इसलिए आपकी बेल को रिजेक्ट किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि पैसा ना मिलना कोई क्राइटेरिया नहीं है। क्यों? क्योंकि आजकल आधुनिक तरीके से टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है। क्यों? क्योंकि टेक की डिजिटल फॉर्म में भी करेंसी रखी जाती है। क्यों? क्योंकि प, प, पैसा खर्च हो गया, इसका मतलब पैसा खर्च हो गया मतलब क्राइम नहीं हुआ, ऐसा नहीं। तो जो प्ली आप कर रहे हो, जो आर्गूमेंट आप कर रहे हो कोर्ट के सामने, वो आर्गूमेंट इस आधार पर नहीं टिक रहे हैं या टिकने के योग्य नहीं हैं कि वो आपको एक्विट कर रहे हो या आपको बेल देने के लिए सक्षम बना रहे हो। सवा साल से मनीष सिसोदिया जेल के अंदर हैं। अरविंद केजरीवाल ने हाय तौबा मनीष सिसोदिया के लिए उतनी नहीं करी जितनी विभव कुमार के लिए वो हाय तौबा कर रहे हैं। एलजीबीटीक्यू के फंडामेंटल राइट है, तो भाई ये फंडामेंटल राइट जो हैं वो अरविंद केजरीवाल कहीं इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं, इसलिए विभव कुमार के लिए इतनी हाय तौबा कर रहे हैं या आत्महत्या करने को घूम रहे हैं, मतलब आत्महत्या से मतलब पॉलिटिकल आत्महत्या तक करने को घूम रहे हैं और इतने लेवल तक खेल रहे हैं। लेकिन शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया का ऑर्डर का मतलब केजरीवाल पर सीधा ऑर्डर होना और मनीष सिसोदिया की बेल डिसमिस होना मतलब केजरीवाल को सीधा संदेश देना। मनीष सिसोदिया के मामले में 106 पेज का ऑर्डर लिखने का मतलब बिल्कुल साफ है कि नीचे लोअर कोर्ट का काम बहुत आसान कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा, अब निश्चित तौर से वो बेल के लिए सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा, उससे पहले एक डिटेल्ड एनालिसिस 106 पेज की ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कर दी है। कुछ कोई भी मैटर बाकी नहीं रहा होगा जिसको लेकर एरर पाया जाए या जिसको लेकर दोबारा सुनवाई करने का लंबा अवसर दिया जाए या लंबा खेल चले। मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो बेल खारिज की थी उससे ज़्यादा खतरनाक तरीके से ऑनरेबल हाई कोर्ट ने अब बेल डिसमिस की है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।